नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यशवंत कुमार। आज हम आपके लिए लेके आए हैं हिंदी व्याकरण का एक अति महत्वपूर्ण टॉपिक शब्द भेद अर्थात तद्भव तत्सम। इसमें अति महत्वपूर्ण 25 प्रश्नों का संग्रह है और वो भी पूर्ण व्याख्या के साथ। तो चलिए अभ्यास करते हैं इन महत्वपूर्ण प्रश्नों का। आपके पास हर प्रश्न के बाद तीन सेकंड का समय होगा और अंत में अपने अंक कमेंट बॉक्स बॉक्स में लिख के बताइए कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। और यदि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इन्हें Like करें, शेयर करें और हमारे चैनल को Subscribe कर लें ताकि इस तरह के हम आपको बहुत सारे वीडियो दे सकें। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, उत्पत्ति के आधार पर शब्द कितने भेद होते हैं? तो पहला ऑप्शन है दो, दूसरा ऑप्शन है चार, तीसरा ऑप्शन है छः और चौथा ऑप्शन है आठ। तो दोस्तों उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के जो भेद होते हैं चार होते हैं, यानी कि देशज, विदेशज, तद्भव और तत्सम, ये चार भेद होते हैं। तो इस तरह से हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, संस्कृत के ऐसे शब्द जिन्हें हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं कहलाते हैं। तो पहला ऑप्शन है तत्सम, दूसरा ऑप्शन है तद्भव, तीसरा ऑप्शन है देशज और चौथा ऑप्शन है विदेशज। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि तत्सम। यानी कि संस्कृत के जो शब्द हिंदी में जैसे के तैसे प्रयोग किए जाते हैं उनको तत्सम कहते हैं। तत् और सम, इन दो शब्दों से मिलकर बना है तत् और सम, यानी कि संस्कृत के समान जो शब्द हिंदी में आ गए हैं उन्हें तत्सम कहते हैं। अगला प्रश्न है, शब्द रचना के आधार पर बताइए कि कौन सा शब्द योग रूढ़ है। तो पहला ऑप्शन है आपका पवित्र, दूसरा ऑप्शन है कुशल, तीसरा ऑप्शन है विनि विनियम, चौथा ऑप्शन है जलज। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जलज। जलज जो है योग रूढ़ शब्द है। योग रूढ़ का मतलब क्या हुआ कि ये ऐसे यौगिक शब्द होते हैं कि जिनका अर्थ दूसरा हो, यानी कि इस शब्द से अलग अर्थ निकलते हों। जैसे इस शब्द को देखा जाए जलज, जलज का मतलब होता है जल प्लस ज, यानी कि जल में जन्मा हुआ, ठीक है। तो इस तरह से क्या हुआ कि जिन शब्दों का तीसरा अर्थ निकलता हो उनको योग रूढ़ शब्द कहते हैं। खास बात एक और भी है कि जलज में बहुव्रीहि समास है। जितने भी योग रूढ़ वाले होंगे वो बहुव्रीहि समास वाले होंगे, यानी कि उनका अर्थ जो होता है अलग होता है, तीसरा होता है।
अगला प्रश्न है, निम्न में से रूढ़ शब्द कौन सा है? तो पहला ऑप्शन है आपके सामने मलयज, दूसरा ऑप्शन है जलज, तीसरा ऑप्शन है पंकज और चौथा ऑप्शन है वैभव। तो बताइए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको इसमें बताना है ऋण शब्द कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वैभव। वैभव शब्द को हम लोग तोड़ेंगे तो उसमें कोई भी अर्थ वाला अर्थपूर्ण शब्द नहीं बनेगा। यानी जलज को तोड़ते हैं तो जल प्लस ज, जलज, यानी कि जल में जन्मा हुआ, इसका अर्थ निकलता है। लेकिन ऋण शब्द का मतलब कि जिनको तोड़ा ना जा सके, जिनको तोड़ा ना जा सके, जिनसे सार्थक शब्द नहीं बनते हैं तोड़ने पे, तो उनको हम लोग क्या कहते हैं, ऋण शब्द कहते हैं। तो आपका डी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, मजिस्ट्रेट शब्द है। आ, तो पहला ऑप्शन है आपके सामने तत्सम, दूसरा ऑप्शन है तद्भव, तीसरा ऑप्शन है देशज और चौथा ऑप्शन है विदेशज। तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि विदेशज है। मजिस्ट्रेट शब्द जो है विदेशज है। विदेशज का मतलब ये हुआ कि कहीं और किसी और भाषा से लिया गया शब्द, हिंदी के वे शब्द जो किसी अन्य भाषा से लिए गए हों उन्हें विदेशज शब्द कहते हैं। इस तरह से हमारा डी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र सत्ता धारण न करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो आपके सामने ऑप्शन है, पहला ऑप्शन रूढ़, दूसरा ऑप्शन है यौगिक, तीसरा ऑप्शन है योग रूढ़ और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों बताना है आपको कि स्वतंत्र सत्ता धारण न करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यौगिक, इनकी स्वतंत्र सत्ता नहीं होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन यौगिक शब्द है? तो आपके सामने ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है लेखक, दूसरा ऑप्शन है पुस्तक, तीसरा ऑप्शन है विद्यालय और चौथा ऑप्शन है योगी। तो बताइए आप लोग, ये बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो है विद्यालय। विद्यालय का मतलब क्या हुआ कि क्यों इसको हम लोग यौगिक कह रहे हैं? तो यौगिक का मतलब ये हुआ कि जब इनको तोड़ा जाएगा विद्यालय को तो इससे दो सार्थक शब्द बनेंगे। जैसे इसको तोड़ा जाए विद्यालय को तो विद्या धन आलय, यानी कि दो सार्थक शब्द बनेंगे। इस तरह से यह यौगिक शब्द होता है। तो इसलिए हम लोग का ऑप्शन नंबर जो सी है वो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है।
अगला प्रश्न है, यौगिक शब्द कौन सा है? तो आपको बताना है पंकज, पाठशाला, दिन और जलज। तो इसमें जो राइट ऑप्शन है वो है आपका पाठशाला। तो पंकज का मतलब हुआ कि जो पंक में जन्म जिसका हुआ हो तो ये योग ऋण हो जाएगा। जलज यानी कि जिनका जल जल में जन्म हुआ हो ये भी योग ऋण हो जाएगा। दिन यानी कि ये रूढ़ हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग का जो पाठशाला है वो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, यानी कि यौगिक शब्द पाठशाला है। पाठ प्लस शाला यानी कि दो शब्दों का समूह है। अगला प्रश्न है, योग ऋण शब्द कौन सा है? तो आपके सामने ऑप्शन है, पहला पीला, दूसरा ऑप्शन है घुड़सवार, तीसरा ऑप्शन है लंबोदर और चौथा ऑप्शन है नाक। तो हम लोगों का जो सी ऑप्शन है लंबोदर, ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। लंबोदर का मतलब गणेश जी, यानी कि योग ऋण शब्द वे होते हैं जिनका तीसरा अर्थ निकलता हो। तो इस तरह से हम लोग बताएंगे कि लंबोदर हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। दोस्तों एक चीज और भी खास बात है कि जहां भी योग ऋण शब्द आए तो हम समझ लेंगे कि बहुव्रीहि समास है उसमें। बहुव्रीहि क्यों कहते हैं? क्योंकि उसमें जो उस शब्द का शब्द से अलग अर्थ निकलता हो, तीसरा अर्थ निकलता हो, इसलिए इस प्रश्न का सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो आपके सामने ऑप्शन है पड़ोसी, गोधूम, बहु और शहीद। तो तत्सम का मतलब जो संस्कृत के समान हो या संस्कृत के शब्द हो। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है वो गोधूम। गोधूम कई बार पूछा गया है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। गोधूम जो है एक संस्कृत का शब्द है, तत्सम है और इसका जो तद्भव होता है वो होता है गेहूं। गेहूं, तो गेहूं इसका तद्भव होता है। इस तरह से हम लोगों का बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तो आपको बताना है तद्भव शब्द कौन सा है। तो आपके सामने ऑप्शन है बैंक, मोह, मर्म और प्रलाप। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मुंह जो है तद्भव है। इसका जो तत्सम, तत्सम क्या होता है? तत्सम जो होता है इसका मुख होता है। तो इस तरह से हम लोग का बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, जिस शब्द के कई सार्थक खंड हो सके उन्हें क्या कहते हैं? तो जैसे कि पहले ही मैं बता चुका हूं कि जिन शब्दों के सार्थक खंड किए जा सकते हैं उन्हें क्या कहते हैं?
तो आपके सामने ऑप्शन है ऋण, दूसरा ऑप्शन है यौगिक, तीसरा ऑप्शन है योग ऋण और चौथा ऑप्शन है मिश्रित। तो दोस्तों, जिन शब्दों के सार्थक खंड बनते हैं उसका, उसे हम लोग यौगिक कहते हैं। तो इस तरह से हम लोग का बी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द देशज नहीं है? तो आपको बताना है कौन सा शब्द देशज नहीं है। देशज का मतलब होता है कि देश में जन्मा हुआ। तो आपको बताना है कि कौन सा शब्द देशज नहीं है। तो दोस्तों, पहला ऑप्शन है डिबरी, दूसरा ऑप्शन है पगड़ी, तीसरा ऑप्शन है डोर, चौथा ऑप्शन है पुष्कर। तो दोस्तों, पुष्कर जो है हम लोगों का देशज शब्द नहीं है, यानी कि डिबरी, पगड़ी और ढेर ये सभी जो है देशज शब्द है, यानी कि हमारे देश में जन्मे हुए हैं। और इस तरह से क्या हुआ, ये पुष्कर जो है इसका करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता उन्हें कहा जाता है। तो जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता है कि वो देशज है, विदेशज है, क्या है, तो इस तरह से हम उनके लिए क्या शब्द यूज करते हैं। तो आपके सामने ऑप्शन है तत्सम, तद्भव, देशज और संकर। तो इनके लिए करेक्ट ऑप्शन होता है ऑप्शन नंबर सी, देशज। अगला प्रश्न है, स्टेशन किस भाषा का शब्द है? तो दोस्तों आप सभी जानते हैं, ये बहुत ही आसान प्रश्न है। तो आपके सामने ऑप्शन है फ्रेंच, बी अंग्रेजी, अगला ऑप्शन है डच, अगला ऑप्शन है चीन, चीनी। तो इस तरह से आपका जो बी ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, अंग्रेजी। संकर शब्द का अर्थ होता है, पहला ऑप्शन है तत्सम शब्द, दूसरा ऑप्शन है तद्भव शब्द, तीसरा ऑप्शन है विदेशी शब्द, चौथा ऑप्शन है दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर बना शब्द। तो आपका करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जब दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर कोई शब्द, जब दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर नया शब्द बनता है उसे हम लोग संकर शब्द कहते हैं। तो इस तरह से डी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, रेलगाड़ी शब्द है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, तत्सम, तद्भव, तत्सम, देशज, विदेशज और संकर। तो आपको बताना है रेलगाड़ी शब्द क्या है। तो दोस्तों ये बहुत बार पूछा गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आप बताइए कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है संकर, यानी कि ये दो शब्दों से मिलके बना हुआ है, रेल प्लस गाड़ी। तो रेल जो है अंग्रेजी का शब्द है और गाड़ी जो है हिंदी का शब्द है। तो दो भाषाएँ मिलके बना रही हैं तीसरा शब्द, तो रेलगाड़ी जो है संकर शब्द है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द तत्सम है? तो आपको बताना है कि कौन सा शब्द तत्सम है। आपके सामने ऑप्शन है उद्गम, अगला ऑप्शन है खेत, अगला ऑप्शन है कोर्ट, अगला ऑप्शन है अजीब। तो आपका आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए, उद्भव। उद्भव जो है तत्सम शब्द है। इसका जो तत्स तद्भव होता है वो होता है उत्पन्न, यानी कि ये उद्गम इसका करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, कमल किस प्रकार का शब्द है? तो आपके सामने ऑप्शन है पहला नंबर पहला नंबर रूढ़, दूसरा नंबर यौगिक, तीसरा नंबर योग रूढ़ और चौथा नंबर इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कमल क्या है। तो दोस्तों, कमल को यदि तोड़ा जाएगा तो कोई भी सार्थक शब्द नहीं बनता है, अर्थात यह जो है रूढ़ है। रूढ़ का मतलब कि जिसको तोड़ने पे कोई भी सार्थक शब्द न बने। तो हम लोगों का ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, पाकशाला किस प्रकार का शब्द है? तो आपके सामने ऑप्शन है रूढ़, यौगिक, योग रूढ़ और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है पाकशाला, यानी कि इनको तोड़ने पे दो सार्थक शब्द बनते हैं, पाक प्लस शाला, दो सार्थक शब्द बनते हैं, पाक प्लस शाला, अर्थात यह जो है यौगिक शब्द है। अगला प्रश्न है, दशानन किस प्रकार का शब्द है? तो आपके सामने ऑप्शन है रूढ़, यौगिक, योग रूढ़, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो दशानन है वो है आपका योग रूढ़ शब्द। योग योग रूढ़ क्यों कह रहे हैं कि दशानन का दस दशानन ऐसा शब्द है जिसका अलग मीनिंग निकलता है। दशानन का मतलब रावण, यानी कि दस है आनंद जिसके, अर्थात रावण। तो ये जो है योग ऋण शब्द है। एक चीज और भी मैंने बताया आपको, जितने भी योग ऋण शब्द होते हैं उनमें बहुव्रीहि समास होता है। तो इस तरह से हम लोग का सी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, निम्न में से तत्सम शब्द छांटकर बताइए। आपको बताना है कि इसमें से तत्सम शब्द कौन सा है। तो आपके सामने ऑप्शन है आ, अनजान, सच, पत्ता और घोटक। तो आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। बहुत बार पूछा गया है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है घोटक। घोटक का जो तद्भव होता है वो होता है घोड़ा, यानी कि घोटक जो है एक तद्भव तत्सम है, संस्कृत का शब्द है जिसको हिंदी में हम लोग घोड़ा कहते हैं। उसका जो तद्भव होता है वो घोड़ा होता है। तो हम लोग का डी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द तुर्की भाषा का है? तो दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है चाय, दूसरा ऑप्शन है रिक्शा, तीसरा ऑप्शन है कमरा और चौथा ऑप्शन है कैंची। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है कैंची। कैंची जो है तुर्की भाषा का शब्द है। अगला प्रश्न है, निम्न में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो आपको बताना है कि तत्सम शब्द का कौन सा है। तो आपके सामने ऑप्शन है बारात, वर्षा, हाथी और आंसू। तो बताइए कौन सा करेक्ट ऑप्शन है इसका। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो वर्षा जो है इसका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगला और आखिरी प्रश्न है, बानर का तद्भव रूप है। वानर का तद्भव रूप है। तो पहला पहला ऑप्शन है बानर, दूसरा ऑप्शन है बंदर, तीसरा ऑप्शन है बादर और डी ऑप्शन है बांदर। तो दोस्तों जो बी ऑप्शन है इसका वो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, बंदर। तो ये रहे आज के हम लोग के अति महत्वपूर्ण 25 प्रश्न। दोस्तों ये ये हमारा वीडियो यदि आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को Subscribe कर ले, ताकि हम इसी तरह के बहुत सारे अभ्यास प्रश्न आपको दे सकें और आप अभ्यास कर सकें। और दोस्तों एक चीज़ है कि आप इन प्रश्नों का जितनी बार अभ्यास करेंगे तो आपकी जो एक्यूरेसी है वो बढ़ती जाएगी। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।